आज हम बनाएँगे लच्छा आलू टिक्की चाट। आलू वाले टिक्की चाट तो सभी को बहुत पसंद आता है, लेकिन वो टिक्की उबले आलू से बनाया जाता है। पर आज हम कच्चे आलू से कुरकुरी टिक्की बनाएँगे। ये लच्छा आलू टिक्की है, ये बहुत ही कुरकुरे बनती है और खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है। इसको बनाने के लिए आलू उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप कच्चे आलू से बहुत बढ़िया टिक्की बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
टिक्की चाट बनाने के लिए सबसे पहले हम दही को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में दो कप ताज़ा दही लिया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक, एक बड़े चम्मच चीनी को डालेंगे। अब चीनी नमक मिलाकर दही को अच्छे से फेंट लेते हैं। इसको हम अच्छे से फेंटेंगे जिससे दही के थक्के न रहें, दही एकदम चिकना हो जाए। दही फेंट कर हमने तैयार कर लिया है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। टिक्की बनाने के लिए यहाँ पर हमने चार कच्चा आलू छिलका साफ करके लिया है। अब आलू को हम कद्दूकस करेंगे। तो इसी बर्तन में हम आलू को कद्दूकस करेंगे। आलू कद्दूकस करने के बाद इसको हम पानी में डालेंगे जिससे आलू काले न पड़े। यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी लिया है, इसी में आलू को डाल देते हैं। इसी तरह पूरे आलू को कद्दूकस करके पानी में डालेंगे, क्योंकि कच्चा आलू जल्दी से काला हो जाता है, इसलिए कद्दूकस करने के बाद इसको हम पानी में डालेंगे। पूरे आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें हम पानी डालकर दो से तीन बार पानी बदल कर धोएंगे। आलू को हम अच्छे से धोएंगे जिससे इसमें स्टार्च न रहे। इसमें हम और पानी डालेंगे और अच्छे से धोकर पानी से छान लेते हैं। आलू धोकर हमने छन्ने में छान लिया है। अब आलू को निचोड़कर पानी निकाल देते हैं जिससे इसमें पानी न रहे। आप देख सकते हैं इसमें से पानी निकल रहा है, तो सारा पानी हम निकाल देते हैं। आप चाहें तो आलू को किसी कपड़े में लपेटकर पानी निकाल सकते हैं या फिर इस तरह से हाथ से निकालें। आलू में जितना पानी था हमने निचोड़ कर निकाल दिया है। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हम कम डालेंगे क्योंकि नमक डालने से आलू फिर से पानी छोड़ देगा। इसके बाद दो से तीन बड़े चम्मच Arrarot डालेंगे। इसकी जगह आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। पहले दो चम्मच डालकर मिलाएंगे, ज़रूरत पड़ने पर हम और डालेंगे। आलू में Arrarot कम लग रहा है तो एक चम्मच डालकर और मिलाएंगे। पानी हम इसमें नहीं डालेंगे, ऐसे ही मिला लेते हैं क्योंकि आलू धीरे धीरे थोड़ा बहुत पानी छोड़ेगा तो उसी की मदद से हम मिला लेते हैं। आलू में Arrarot मिलाने के बाद अब इसको हम साइड में रखेंगे। चलते हैं हम गैस तरफ, क्योंकि टिक्की के लिए हम भरावन बनाएंगे। कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालकर अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म होने के बाद अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को अच्छे से चटकाएंगे।
जीरा भुनने के बाद अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और दो कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे। अब प्याज को चलाते हुए नरम होने तक भूनेंगे। प्याज को हम बहुत ज़्यादा लाल नहीं करेंगे, बस हल्का नरम होने तक भूनेंगे। प्याज हल्का भुन गया है, अब इसमें एक चम्मच बेसन डालकर भूनेंगे। बेसन को हम प्याज के साथ एक मिनट तक और भूनेंगे, जिसे बेसन भी अच्छे से भुन जाए, इसमें कच्चापन न रहे। बेसन भूनने के बाद अब इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। मसाले को प्याज में अच्छे से मिलाएँगे। मसाला मिलाने के बाद अब इसमें एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर को अच्छे से मसाले में मिला लेते हैं। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब धनिया को हम मिलाते हुए दो मिनट तक पका लेते हैं, जिससे टमाटर पककर गल जाए। यह भरावन टिक्की में बहुत बढ़िया लगता है, इससे टिक्की का स्वाद बढ़ जाता है। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक भुनना है। मसाले में मिलाकर टमाटर को हमने पका लिया है। अब इसमें थोड़े से कटे हुए काजू डालेंगे और थोड़े से किशमिश को डालेंगे। भरावन तैयार है, केवल काजू किशमिश को अच्छे से मिला लेते हैं। आप चाहें तो बिना काजू किशमिश के भी बना सकते हैं। अब गैस को हम बंद करेंगे और भरावन को एक प्लेट में निकालेंगे। टिक्की के लिए भरावन तैयार है, अब हम टिक्की बनाएँगे। तो चलिए इसको हम फिलिंग कर लेते हैं। यहाँ पर हमने जो लच्छा आलू तैयार किया है, इसके अंदर हम फिलिंग करेंगे। तो थोड़े से आलू हाथ में लेंगे, बीच में इस तरह से फैलाकर जगह बनाएँगे। अब इसके अंदर थोड़ा सा भरावन डालेंगे। जो हमने फिलिंग बनाया है, ज़्यादा नहीं, बस एक चम्मच डाल देते हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा आलू लगाकर पैक करेंगे। इस तरह से पैक करके गोल शेप में टिक्की बना लेते हैं। आप देख सकते हैं, पहला टिक्की हमने बना लिया है। अब इसको हम प्लेट में रखेंगे। इसी तरह से पूरे आलू की टिक्की बनाएँगे। ध्यान रखें, भरावन इसमें उतना ही डालें जिससे आसानी से पैक कर सकें। ये भरावन वाली टिक्की बहुत बढ़िया लगता है। यह टिक्की बहुत कुरकुरी बनती है। अगर इस तरह की टिक्की नहीं बनाए होंगे तो ज़रूर बनाएँ। इसको घर में सभी बहुत पसंद करेंगे। अब टिक्की को हम फ्राई करके दिखाते हैं। चलते हैं गैस तरफ़। टिक्की तलने के लिए पैन में तेल अच्छी तरह से गर्म है। पैन में लगभग पाँच से छः टिक्की डाल देते हैं।
तेल अच्छी तरह से गर्म है तो पहले एक तरफ़ से फ्राई होने देते हैं, तब इसे हम दूसरी तरफ़ पलटेंगे। टिक्की एक तरफ़ से टाइट हो गया है, अब इसको धीरे धीरे पलट देते हैं। अब इसको हम दोनों तरफ़ से पलटते हुए फ्राई करेंगे। जब ये दोनों तरफ़ से सुनहरे रंग में हो जाए तो समझ लीजिए टिक्की तल गया है। गैस को हमने मीडियम में किया है। टिक्की दोनों तरफ़ से फ्राई हो गया है, अब इसको हम निकाल लेते हैं। तलने के बाद यह टिक्की बहुत क्रिस्पी हो गया है और कितना बढ़िया कलर भी आया है। इसी तरह जो टिक्की बचा है उसको भी तल लेते हैं। ध्यान रखें, टिक्की तलने के लिए पहले तेल को अच्छी तरह से गर्म करें, फिर मीडियम आंच पर तेल में टिक्की डालकर फ्राई करें। एक बार में यह टिक्की तलने में पाँच से छः मिनट लग जाते हैं, लेकिन अच्छी तरह से फ्राई रहते हैं तो खाने में बहुत बढ़िया लगता है। पूरे टिक्की को हमने फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं फ्राई करने के बाद कितना बढ़िया लग रहा है। बहुत क्रिस्पी टिक्की बनी है। अब इसको हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कितना करारा टिक्की बना है। अब टिक्की चाट हम सर्व करेंगे। एक प्लेट में दो टिक्की हम तोड़कर रखेंगे। जो हमने फेंटी हुई दही तैयार किया है, इसके बाद हम दही को डालेंगे। इसके बाद एक चम्मच हरी चटनी डालेंगे। थोड़े से खट्टी मीठी इमली की चटनी डालेंगे। इससे टिक्की खाने में और बढ़िया लगता है। थोड़ा से काला नमक डालेंगे, थोड़ा से जीरा पाउडर डालेंगे। इसके बाद थोड़ा सा कटा हुआ प्याज डालेंगे और थोड़ा सा बेसन का सेव डाल देते हैं। अब ये लच्छा आलू टिक्की चाट खाने के लिए तैयार हैं। आप भी इस तरह से कच्चे आलू की टिक्की घर पर आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए आपको आलू उबालने की झंझट नहीं है। आपका जब टिक्की खाने का मन कहे तो झटपट से आसानी से बना सकते हैं। अगर आप नाश्ते में इस तरह से लच्छा आलू टिक्की चाट बनाएँगे तो बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। यह नाश्ता सभी को बहुत पसंद आएगा।